नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajal narayan. बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम LOKTANTRA KA SACH में। कहते हैं कि राजनीति में समर्थन और विरोध का चोली दामन का साथ होता है और यही वो दो पहिए हैं जो किसी भी देश के लोकतंत्र की पहचान बनते हैं। लेकिन पश्चिम बंगाल के दौरे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और मुख्यमंत्री mamta banerjee के बीच जिस स्तर की कड़वाहट सामने आई है, उसे हम स्वस्थ और मजबूत लोकतंत्र की निशानी तो कतई नहीं कह सकते। चुनाव खत्म हो जाने के बाद पुराने गिले शिकवे भुलाकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं का आपसी मेल मिलाप और साथ बैठकर भोजन करने की हमारे देश की राजनीति की पुरानी परंपरा रही है, जिसने लोकतंत्र को आज इस मुकाम तक पहुंचाया है। पर बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि अब ये परंपरा टूटने की शुरुआत हो चुकी है और वो भी बौद्धिक सांस्कृतिक रूप से सबसे पहले समृद्ध कहे जाने वाले बंगाल की भूमि से। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के बंगाल में हुए साइक्लोन यास के मसले पर मीटिंग में बंगाल के मुख्यमंत्री mamta banerjee, चीफ सेक्रेटरी अल्पन बंदोपाध्याय पहले तो काफी देरी से पहुंचे और उसके बाद चंद मिनटों में ही निकल गए। इसी के बाद केंद्र ने चीफ सेक्रेटरी पर एक्शन लेना शुरू किया, लेकिन इस बीच ममता ने अल्पन को अपना मुख्य सलाहकार बनाकर खेल ही बदल दिया। सवाल ये नहीं है कि इस पूरे घटनाक्रम में किसने किस नीयत से एक दूसरे को नीचा दिखाने की सियासत खेली, बल्कि महत्वपूर्ण ये है कि अपनी अपनी जगह के शीर्ष संवैधानिक पदों पर बैठे नेताओं के मन मस्तिष्क इतने संकुचित क्यों होते जा रहे हैं कि एक दूसरे का सामना करने में भी इतनी घृणा नजर आने लगती है। अगर सत्ताधारी राजनीति में विरोध की आवाज ही नहीं रहेगी तो फिर लोकतंत्र की आत्मा ही कहां बचेगी। ये भी सच है कि वक्त बदलने के साथ राजनीति में भी मानवीय मूल्यों की कमी आई है और पहले विरोधियों के प्रति अपमान और बदला लेने की भावना कुछ अधिक ही बढ़ने लगी है। राजनीति में मानवीय मर्यादा का अब क्या स्थान रह गया है, ये कुछ दिन पहले ही देशवासियों को देखने को मिल गया। लेकिन ये कोई ज्यादा पुरानी बात नहीं है जब सार्वजनिक जीवन में एक दूसरे के विरोधी होने के बावजूद हमारे नेताओं में आपसी भाईचारा और मदद का भाव देखने को मिला करता था। इस बारे में एक वाक्य का जिक्र करना शायद उचित होगा।
ये बात साल उन्नीस सौ इक्यानवे की है, जब बीजेपी के कद्दावर नेता अटल बिहारी वाजपेयी ने ये कहकर सबको चौंका दिया था कि अगर आज मैं जिंदा हूं तो rajiv gandhi की वजह से। तब वाजपेयी विपक्ष के नेता थे और उसी समय पूर्व प्रधानमंत्री rajiv gandhi की हत्या हुई थी। उस वक्त एक पत्रकार ने वाजपेयी से rajiv gandhi के बारे में उनकी राय जानना चाही थी। उसके जवाब में ही अटल जी ने अपनी ये भावुक प्रतिक्रिया देते हुए पूरे वाक्य का खुलासा किया। rajiv gandhi उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी के दौरान जब देश के प्रधानमंत्री थे, तब वाजपेयी किडनी की गंभीर समस्या से जूझ रहे थे। तब देश में इसके इलाज की उतनी बेहतर चिकित्सा व्यवस्था उपलब्ध नहीं थी। ऐसे में उन्हें अमेरिका जाने की सलाह दी गई, लेकिन तब वाजपेयी की माली हालत इतनी मजबूत ना थी कि वे इतना बड़ा खर्चा वहन कर पाए। इस घटना का जिक्र करते हुए तब वाजपेयी ने भावुक अंदाज में बताया था कि किसी तरह से rajiv gandhi को ये बात मालूम पड़ी कि वे किडनी संबंधी बीमारी से पीड़ित हैं और उन्हें विदेश में इलाज की आवश्यकता है। अटल बिहारी वाजपेयी आगे कहते हैं कि एक दिन rajiv gandhi ने उन्हें अपने दफ्तर में बुलाया और कहा कि उन्हें भारत की तरफ से एक प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व करने की हैसियत से संयुक्त राष्ट्र भेजा जा रहा है। rajiv gandhi ने वाजपेयी से कहा कि उन्हें उम्मीद है कि इस मौके पर लाभ लेते हुए वे न्यूयॉर्क में अपना इलाज भी करवा लेंगे। वाजपेयी ने खुलासा किया कि तब वे न्यूयॉर्क गए और इसी वजह से आज जिंदा है। हालांकि न्यूयॉर्क से लौटने के बाद ना तो rajiv gandhi ने और ना ही वाजपेयी ने ये वाकया किसी से साझा किया, जबकि वे दोनों सार्वजनिक जीवन में एक दूसरे के विरोधी की भूमिका में ही रहे हैं। पर वाजपेयी इस शिष्टता के लिए rajiv gandhi को धन्यवाद प्रेषित करना नहीं भूले। हालांकि अब दोनों ही हमारे बीच जिंदा नहीं है। मौजूदा राजनीति के कर्णधार अगर इस वाक्य में छिपे मर्म को अपने सार्वजनिक जीवन में जरा सा भी स्थान दे सके तो हमारा लोकतंत्र और ज्यादा जीवंत बन जाएगा। और इन्हीं वाक्यों से आज के नेताओं को, आज के राजनेताओं को कुछ ना कुछ प्रेरणा जरूर लेनी चाहिए, क्योंकि इस तरह के वाक्य ये दिखाते हैं कि हमारा लोकतंत्र विपक्ष सत्ता पक्ष होने के नाते भी पूरी तरह से मजबूत है और आगे भी मजबूत होता रहेगा। बस ये छिटपुट जो खबरें आती हैं, ये छिटपुट जो रूठना मनाना चलता रहता है, वो यूं ही चलता रहे, लेकिन घृणा भाव नहीं होना चाहिए, चाहे आप सत्ता पक्ष में हो चाहे विपक्ष में। LOKTANTRA KA SACH में आज के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे इस खास मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।